दोसे का मुख्या आकर्षन हुन पींग रचंगा, गाउं होस या सहर केही बर्स अगी सम्मा लिंगे पींग, रोटे पींग हरू जता तताई दिखिन थे, सहर का आकास चंगाले भरिये का हुन थे, राजकाल न चंगा दिखिन छन न पींग केही बर्स अगी सम्मा काठमडो का चोक चोक मा पींग हुन थे, बालबालिका देखी प्रोड सम्मा पींग मा मच्ची रहेका हुन थे, तर यो बर्स कस्तोईले पींग नहाले पची कलंकी का नवराज रिजाले छोरी को रहर पुरा करन पींग खोस दे हिंडु परेश अनामनगर का दस बर्से सुपिल त्रिपाठी त पिंग खेलने चोभार पुगे घर नजी केई पिंग हाले पछी चोभार की गीता थापलाई बल्ल दसे आये जस्ते लागे को छा अनामनगर का मानविक स्ट्रेस्टलाई चंगा खुबई मन पर्छा उनका बुबा मुकुन्दा स्रेस्ट बालबाले का लाई चार पर्व अनुसार संस्कार संग परिचित बनावने दाहित्प अभिभाबक को भयको बताऊँ छन यही कारण उनले चंगा उडाउनके लागी छोरालाई चोभार लईजाने गरेगा छन दसाई मा एत पटक भुई चार नई परने संसकार का कारण पनी पिंको महत्त रहेको संस्कृती बीधरू बताऊँ छन नया प्रविधी तथा अधोनिक ताले घेरियेका नया पुस्तामा पिंग रचंगा प्रती तेती चासो देखी देईना अईति हासिक सांस्कृतिक तथा परंपरागत मुल्य मान्यता संग जोडियेका पिंग तथा चंगा उड़ाउनी प्रचलन ये सेरी ने हराउदे जाने हो भने अब का पुस्ता का लागी यो एका दिसको क्था नबनला भन्ना सकी देईना कांति पुर्समाल चार कलागी क्या मेरा माबिकास जोडिका साथ असमी तापराजुलीको रिपोर्ट